आज हम नए तरीके से बनाएंगे पानी पूरी का पानी, जो खट्टा, मीठा, तीखा, चटकारेदार होने वाला है। मतलब एक ही पानी में आपको सारे टेस्ट मिलने वाले हैं। ये पानी खट्टा भी होगा, मीठा भी होगा, तीखा भी होगा और चटकारेदार, जिसे आप खाते ही खुश हो जाओगे। तो चलिए इसे हम बनाएंगे फटाफट से बिना किसी देर के। और अगर आपने पहली बार इस चैनल पर विज़िट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ की वीडियो फटाफट से मिल सके। Welcome back to my kitchen, मैं हूँ रामेश्वरी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे फ्रेश धनिया।
तो दो मुट्ठी मैंने हरा धनिया ले लिया है, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। इसमें कुछ लहसुन की कलियाँ ऐड कर लेंगे, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे और इसमें नींबू का रस ऐड करके इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए हरी चटनी तैयार हो चुकी है। इसे अब हम एक बोल में निकाल देंगे। तीखी तीखी टेस्टी सी हरी चटनी तैयार हो गई है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर मैंने थोड़ा इमली फुला दिया था तो ये अच्छे से फूल चुकी है। इसे मैंने आधा घंटा पहले फुला दिया था। तो इसे अब हमें अच्छे से मैश कर लेना है, जिससे कि इमली का पल्प पूरा निकल जाएगा। तो अब इसे हमने निकाल लिया है, तो इसे हम छान लेंगे। तो इस इमली के पल्प को हम छान लेते हैं। तो जो भी रेशे होंगे इसके, उसे हम अलग कर लेंगे इस तरीके से छानने के बाद। तो आप देख सकते हैं इसे मैंने अच्छे से छान लिया है। तो अब ये जो तैयार हो चुका है इमली का पानी, तो इसमें हम अब कुछ और चीज़ें मिला लेंगे। तो इसे हम चढ़ाएंगे अब गैस में एक कढ़ाई और थोड़ा सा तेल डाल के हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जैसे ही जीरा हो जाएगा तो हम इसमें इमली का पानी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी इसमें हम और ऐड कर लेंगे। एक बार इसे चला देना है और इसमें अब हम ऐड करेंगे गुड़। तो जैसे ही थोड़ा सा बॉईल आने लगेगा पानी में तो इसमें हम गुड़ ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं एक कटोरी गुड़ ऐड कर रही हूँ। जिस कटोरी में मैंने आधा कटोरी इमली ली थी तो उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी गुड़ लिया है। अब इसे हमें जब तक गुड़ अच्छे से नहीं पक जाता है तब तक इसे पकाना है। तो अभी आप देख सकते हैं गुड़ यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो चुका है, लेकिन ये अभी और पकाना है हमें। तो अब देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी, गुड़ अब बहुत गाढ़ा हो चुका है। यहाँ पर अब हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच सूखे अदरक का पाउडर, जीरा पाउडर, सौंफ का पाउडर, काला नमक, लाल मिर्च, नमक और यहाँ पर हम ऐड करेंगे चाट मसाला। अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट तक और पकाना है। अब ये चटनी बहुत अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। बस यहीं पर हमें गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाता है। तो बस अब देखिए ये खट्टी मीठी सी हमारी इमली की चटनी भी तैयार हो चुकी है। और इसके बाद हम तैयार कर लेंगे तीखा पानी। तो यहाँ पर मैंने दो क्यूब आइस के लिए है, इसमें हम ऐड कर देंगे अब पानी। तो आधा ग्लास मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। आज हम बिल्कुल नए तरीके से पानी पूरी का पानी बनाने वाले हैं। इसमें अब हम ऐड करेंगे तीखी चटनी हरी वाली। तो यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच हरी चटनी ऐड कर दूँगी, जिससे कि ये पानी तीखा हो जाएगा। अब यहाँ हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच इमली की चटनी, जो हमने खट्टी मीठी चटनी तैयार की है, वो इससे इस पानी का स्वाद और भी बढ़ जाता है। अच्छे से इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे बूंदी रायते वाली। एक बार फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे काला नमक और भुना जीरा का पाउडर। अच्छे से फिर से इसे मिक्स कर लेना है और यहाँ थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च पाउडर भी हम ऐड कर देंगे। बारीक कटी हुई प्याज और थोड़ा सा हरा धनिया डाल के अब ये तैयार है हमारा खट्टा मीठा और तीखा चटपटा पानी पूरी का टेस्टी पानी। ये पानी बहुत ही टेस्टी लगता है, आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए।
तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम पूरी में डालेंगे आलू का मसाला। टेस्टी सा आलू का मसाला है और इसे बनाने का लिंक भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। और अब इस पूरी को हम डुबकी लगाएँगे इस पानी में। अब आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी ये पानी पूरी तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है ये पानी। आप इस तरीके से बनाएँगे, खाएँगे तो आपको ये बहुत पसंद आएगा और आप हमेशा ही इसी तरीके से बनाएँगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। पसंद आया तो लाइक शेयर कीजिए।